नमस्कार भारतवासियों, आप देख रहे हैं online agriculture classes का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो इसमें देखिए यूपी कैटेट 2023 के सेगमेंट में आज जीएस स्पेशल सीरीज़ आठवां नंबर है। इसके महत्वपूर्ण प्रश्न करंट अफेयर और जीके से संबंधित है। अभी तक आपने हमें को इंस्टाग्राम पर नहीं ज्वाइन किया तो आप हमको ज्वाइन कर लीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट अपडेट आपको नोटिफाई होती रहेगी। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया, अफ्रीका, अंटार्कटिका, उत्तर अमेरिका। तो इसका जो सही जवाब है ये है आपका उत्तर अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, ठीक है। और जैसा कि आप लोगों ने पिछले वीडियो पर आपका 50 प्लस मतलब 70 अबाउट लाइक्स पहुंचा दिए, बहुत बहुत धन्यवाद, आभार हूं आपका। चलिए, महात्मा गांधी जो गांधी जी के द्वारा निर्मित चरखा क्या था? अर्क, सवा अर्क, रथ और चक्की। तो इसका जो सही जवाब है ये है चक्की। चरखा का मतलब चक्की होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से भारतीय महासागर में स्थित नहीं है। नहीं यहाँ पर वर्ड दे दिया है, नहीं है। और जिन लोगों को क्वेश्चन का आंसर आ रहा है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मैसेज भी करते रहिए और एक बात ज़रूर आप नोटिफाई करके बताएं, अपना इवेल्युएशन चेक कीजिए कि आपको 20 क्वेश्चंस में कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, मालदीव समूह, अंडा द्वीप समूह। तो इसका जो सही जवाब है ये क्या है? मालदीव समूह, ठीक है। बाकी सब समूह आपके भारतीय महासागर में स्थित हैं, ये आपका मालदीव द्वीप समूह नहीं स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, गंगा नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? हिमालय, विंध्य पर्वतमाला, आर्यावर्त, विशाखापत्तनम। तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे गंगा नदी का उद्गम हिमालय से ही आपका होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, महात्मा बुद्ध का जन्म स्थान कौन सा है? वाराणसी, पाटलिपुत्र, लुम्बिनी, तक्षशिला। तो इसका जो सही जवाब है ये है आपका लुम्बिनी। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखिए, जो स्टूडेंट पेपर लेना चाहते हैं तो देखिए पीसीबी और पीसीएम का पेपर नहीं है हमारे पास, ओनली ओनली एग्रीकल्चर का पेपर है और एबीएम का भी नहीं है और पीएचडी का भी नहीं है, ठीक है। विश्व में सबसे ऊंचा पहाड़ कौन सा है? Everest, Kilimanjaro, Mont Blanc, Mount Fuji. तो इसका सही जवाब क्या है? माउंट एवरेस्ट, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन ये बताना है कि एवरेस्ट का दूसरा नाम मतलब सेकंड नेम क्या है। अगला प्रश्न देखिए, सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? एशिया, अफ्रीका, अंटार्कटिका और यूरोप। तो इसका जो सही जवाब है ये है एशिया महाद्वीप सबसे बड़ा महाद्वीप है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी क्या है? भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, ठीक है। अब यहाँ पे एक एनआरसी है, एनआरसी का मतलब होता है नेशनल रिसर्च सेंटर। किस पर है? सोयाबीन, और इसको सोया स्टेट भी कहा जाता है मध्य प्रदेश को, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। मोहम्मद गजनवी कहाँ से आया था? अफगानिस्तान, ईरान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान। इसका जो सही जवाब है ये है आपका अफगानिस्तान, ठीक है। सीरीज ये थोड़ा मतलब डिले हो रहे हैं क्योंकि अभी देखिए लेटेस्ट में हमारे दो तीन एग्ज़ाम लग गए हैं, जिस कारणवश आपको रेगुलर सीरीज नहीं मिल पा रहे हैं। तो आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिला है, वहाँ पर मैं डेली अपने टेलीग्राम पर क्वेश्चन बेस क्वेश्चन अपलोड कर देता हूँ, वहाँ से आप अपना पढ़ लीजिएगा, ठीक है। राष्ट्रीय ध्वज दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह अगस्त, छब्बीस जनवरी, बाईस जुलाई और चौबीस अक्टूबर। तो यह है इसका सही जवाब बाईस जुलाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी जी की माता का नाम क्या था? कस्तूरबा गांधी, शांताबेन गांधी, पुतलीबाई और मीराबेन। तो इसका जो सही जवाब है ये है कस्तूरबा गांधी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जहाज के लिए जहाजी बंद कहाँ बनते हैं? जहाजी बंद का मतलब जहाज के पार्ट पुर्जे, ठीक है। गोवा, मुंबई, कोच्चि, विशाखापत्तनम। तो इसका जो सही जवाब है कोच्चि। अगला क्वेश्चन देखिए, जहाजी बंद बनाने की तकनीकी को क्या कहा जाता है? नैव निकासी, watermelon, vessel fabrication, nautical engineering, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब है ये है नैव निकासी, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, दिवस से एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है और कुछ स्टूडेंट कह रहे थे कि सर इंग्लिश में, तो देखिए इंग्लिश में अभी हमारे पास टाइम नहीं मिल पा रहा है, इसलिए मैं अवेलेबल नहीं करा पाऊँगा, हिंदी में आप अपना पढ़ लीजिए, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? एक मई, पंद्रह अगस्त, दो अक्टूबर और दस नवंबर। तो इसका तो सही जवाब आप लोगों को पता ही होगा, एक, एक मई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस। और यहीं पर एक क्वेश्चन और बता दें, इकतीस मई को आपका एंटी स्मोकिंग डे मनाया जाता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इकतीस मई और एक मई, क्योंकि ये एग्रीकल्चर से कोरिलेट करते हैं, ठीक है।
अगला देखिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म कहाँ हुआ था? इलाहाबाद, दिल्ली, मुंबई और लखनऊ। इलाहाबाद जो कि आपका सही जवाब है, परंतु आपको इलाहाबाद ऑप्शन में अब नहीं देखने को मिलेगा। क्या मिलेगा? प्रयागराज। लेकिन आज भी हम लोग नॉर्मल बोलचाल की भाषा में प्रयोग करते हैं तो इलाहाबाद का ही नाम इस्तेमाल करते हैं। मैक्सिमम लोगों को आपने देखा भी होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सीयूईटी का पेपर जिन लोगों को चाहिए तो आप लोग संपर्क कर लीजिएगा। कोई भी जो आप तीन डोमेन सब्जेक्ट भरे हैं या चार भरे हैं तो आपको तीन से चार पेपर जो भी हैं आपको ओनली ओनली नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। चाहे यूजी का स्टूडेंट हो या पीजी का स्टूडेंट हो, और बीएचयू का भी प्रीवियस ईयर आप ले सकते हैं हमसे। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, सरोजनी नायडू, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो इसका जो सही जवाब है ये आपके राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सांख्यिकी, ये देखिए एग्रीकल्चर वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सांख्यिकी में माध्य का अर्थ क्या होता है? सबसे बड़ा, सबसे छोटा, औसत और ज्यामिति। सांख्यिकी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, आप इसको अच्छे तरीके से रीड कर लीजिएगा। यूजी एग्रीकल्चर स्टूडेंट को मैं कह रहा हूँ, ठीक है। इसका जो सही जवाब है ये है आपका औसत, ठीक है। माध्य का मतलब होता है एवरेज, औसत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय मौसम वैज्ञानिक केंद्र की स्थापना कब हुई? इसका मतलब है आईएमडी की बात हो रही है, ठीक है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। इसकी स्थापना कब हुई? 1875, 1965, 1952, 1947। तो इसका जो सही जवाब है ये है आपका 1875, ठीक है। लेकिन इसमें वर्तमान में आईएमडी का मुख्यालय या हेडक्वार्टर कह सकते हैं आप, इसमें वर्तमान में दिल्ली में हो गया है। अभी मैं जस्ट दिल्ली जाऊंगा तो आपको आईएमडी हो सकता है, आईएमडी का भी वीडियो आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उपग्रह केंद्रित सूर्यमंडल किस नगर में स्थित है? बंगलुरु, तिरुवनंतपुरम, श्रीहरिकोटा, तिरुपति। तो इसका सही जवाब है आपका श्रीहरिकोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान का निर्माण किस वर्ष में हुआ था?
उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ बावन और उन्नीस सौ पचपन। ठीक है, तो इसका जो सही जवाब है ये है आपका 1950। ठीक है, तो ये रहा आपके बीस क्वेश्चन कंप्लीट। और जहाँ हृदय में सच्चाई होती है वहाँ घर में सामंजस्य होता है। जब घर में सामंजस्य होता है तब देश में एक व्यवस्था होती है। जब देश में एक व्यवस्था होती है तब दुनिया में शांति होती है। तो ये कोटेशन आपके लिए था कि आप लोग एक बेस्ट एफर्ट दे करके यूपी कैटेट में टॉप रैंक लाने की पूर्ण कोशिश करें, यही हमारी बेस्ट विशेष है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।